Distance between the line बताएं, x plus y plus two बराबर zero, two x plus two y plus eight बराबर जीरो। इसके लिए आपको यहाँ पे एक्स और वाई का कोफिशिएंट दोनों में सेम करना होता है, टू से मल्टीप्लाई करते हैं पहले, two x plus two y plus four, और डिस्टेंस का फॉर्मूला लगा लें c one minus c two under root a square plus b square. पहली लाइन का जो कांस्टेंट है वो हमारे पास एट है, दूसरे का फोर है, और अंडर रूट में आपका two square plus two square हो जाएगा। ये four upon two under root two हो गया, तो two upon under root two का मतलब आप ये कर लें कि टू को लिख लें root two into root two, under root two is the correct option. Which of the following is ellipse? Option ये होगा एसेंट्रिसिटी जीरो से बड़ी और वन से छोटी। ई की पावर साइन टू एक्स का डेरिवेटिव बताएं तो फंक्शन वैसे ही लिखेंगे, साइन टू एक्स का कॉस टू एक्स और एंगल का टू आ जाएगा, तो option, option B is the correct answer. Expansion of one minus x की पावर फाइव बता दें क्या होगा। तो अगर आप यहाँ पे देखें तो वन माइनस एक्स की पावर फाइव का मतलब है कि भाई, अ, वन प्लस एन एक्स, और एन एक्स का मतलब हुआ है एन की वैल्यू अगर आप फाइव लेते हैं तो ये फाइव एक्स होना चाहिए, और ये फाइव एक्स सिर्फ एक ही ऑप्शन में मुझे नजर आ रहा है जो कि ऑप्शन नंबर ए है, तो option A is the correct answer. In A, A R और A R square sum to infinity बताना है भाई, a upon one minus r, a की जगह टू, आर की जगह पॉइंट नाइन, वन में से पॉइंट नाइन निकालेंगे तो पॉइंट वन बचेगा, तो पॉइंट वन का मतलब वन ओवर टेन हो गया, वन ओवर टेन का मतलब twenty is the correct answer. Alpha beta अगर रूट्स हैं तो बताइए x square plus x plus one की वैल्यू क्या होगी। देखिए मैं एक आसान सी बात आपको बताता हूँ, ये ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर इसके रूट्स होते हैं, ये इक्वेशन बच्चे को याद होनी चाहिए। तो इसका मतलब ये अल्फा है और ये बीटा है, तो omega square plus omega square की पावर फोर, ओमेगा स्क्वायर ये हो गया, ये ओमेगा फोर टू ज़ा एट हो गया, तो अगर मैं इसको ब्रेक कर लूँ तो ओमेगा सिक्स और ओमेगा स्क्वायर हो जाएगा। Alpha beta are the roots of this equation, then alpha square plus beta square होता है। भाई देखें इसके जो रूट्स आते हैं वो ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर होते हैं, यानी कि अल्फा ओमेगा और बीटा ओमेगा स्क्वायर है। तो alpha square plus beta square बराबर होता है अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta. तो अगर मैं इनका सम निकालूं ओमेगा प्लस ओमेगा स्क्वायर का तो ये माइनस वन आएगा, और इनका प्रोडक्ट निकालूं तो ये वन आ जाएगा। तो माइनस वन का square two into one, one में से टू निकालोगे minus one, option B is the correct answer. Adjoint of A का डिटर्मिनेंट बता दें मैं, एडजॉइंट ऑफ ए ये प्रॉपर्टी होती है, इसकी जो वैल्यू होती है वो किसके इक्वल होती है हमारे पास, डिटर्मिनेंट की पावर ऑर्डर माइनस। अब इसका डिटर्मिनेंट कैसे निकालें, बड़ा आसान है, डायगोनल का प्रोडक्ट ले लें क्योंकि बाकी तमाम एलिमेंट जीरो हैं। ए क्यूब हो गया, इसका ऑर्डर है three by three, A cube का स्क्वायर हो गया तो ए की power six, option D option. One x और एक्स फोर रेशो बताते हैं, ratio second term divide by first term होता है, x square, option A is the correct answer. X plus one x minus one को डिवाइड करें एक्स प्लस वन से तो रिमाइंडर क्या होगा, तो अब कुछ लोग इसको सॉल्व करने लग जाएंगे, सॉल्व करना ही नहीं है इसमें। एक्स प्लस वन को जीरो के बराबर लें, एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई। अब एक्स जब आप यहाँ पे इसमें ले जाके पुट करेंगे तो ये तो सबको जीरो कर देगा, इसका मतलब रिमाइंडर जीरो है। वन अपॉन ए बी और वन अपॉन सी अगर ए पी में हो तो बताइए बी किसके बराबर होगा, तो भाई बी जो होगा वो होगा one upon A plus one upon C divided by two के, क्योंकि ये अर्थमेटिक मीन होता है और मीन का मतलब होता है एवरेज ले लें, C plus A upon A C divided by two, A plus C upon two A C हो जाएगा। Option B is the correct answer.